Hello everyone, welcome back to my educational YouTube channel Commerce Knowledge Pool. मैं हूं प्रोफेसर दिशिता सेठिया और आज मैं एक ऐसा वीडियो लेके आई हूं जो आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा आपके स्टडीज़ को इम्प्रूव करने के लिए। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ऐसी छः बातें जो हर एक स्टूडेंट को पता होनी चाहिए। जी हाँ, आज हम डिस्कस करेंगे ऐसे छः दुश्मन जो students को आगे बढ़ने में रोकता है। ये ऐसी बातें जो हमारे सपने को पूरा नहीं करता, हमारे स्टडीज़ में रोक लगाता है। हम स्टडीज़ करना तो चाहते बट हम जल्दी से उठ नहीं पाते, या जब हम पढ़ाई करते तो हमें बहुत सारा नींद आता है। तो आज हम डिस्कस करेंगे ऐसे छः दुश्मन के बारे में जो हर एक स्टूडेंट को पता होना चाहिए। ये ऐसी बातें जो हमें आगे बढ़ने से रोकती है, हमारा मन भटकाती है। ऐसा कहा जाता है कि स्टूडेंट की Life एक बेहतरीन Life होती है, एक बेहतरीन ज़िंदगी वो जी सकते। students की Life में जो किया गया मेहनत होता है वही डिसाइड करता है कि हम 30 और 40 साल में क्या बन सकते हैं और क्या आगे बनने वाले। बट ये जो मेहनत होता है वो कहीं ना कहीं फ्यूचर में हमें आगे काम आता है। बट स्टूडेंट Life में की गई मेहनत अगर हमें सफल बनानी है तो पहले हमें इस छः दुश्मन से हारना पड़ेगा। तो आज हम डिस्कस करें छः दुश्मन के बारे में। अगर आपने छः दुश्मन को नहीं हराया तो आप कभी भी Life में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो आइए शुरू करते स्टूडेंट Life के और हमारी Life के ऐसे छः दुश्मन। पहला दुश्मन, कल पे डालने की आदत। जी हाँ, हम हमेशा सोचते कि आज हम ये काम तो कर ही लेंगे, आज हम ये टॉपिक कंप्लीट करेंगे, बट हमें कंटाला आता है। हम सुबह करने वाले रहते तो हम शाम पे डाल देते और शाम पे करने वाले रहते तो कल पे डाल देते। तो कल पे डालने की आदत हमें टालनी होगी। ये आदत को हमें आज पे टालनी होगी। हम जो भी सोचना या करना चाहते वो हमें आज ही करना होगा, तभी जाके हम अपने स्टूडेंट Life में या अपने स्टडीज़ को हम इम्प्रूव कर पाएंगे। हम ऐसा सोचते कि ये जो है वो हमारे लिए बहुत आसान है, ठीक है हम कल कर देते, अभी ज़रूरी नहीं है, अभी तो बहुत ज़्यादा टाइम है। ऐसा करके करके ही हम हमारी जो आदतें होते, जो हमारा स्टडीज़ का टॉपिक होता है वो हम क्या करते, कल पे डाल देते। तो कल पे डालने की आदत हमें बदलनी पड़ेगी। उसी के साथ बहुत बार ऐसा होता है, ऐसा देखा गया कि फिज़िकली तो हम करना चाहते कि यस हम ये टॉपिक कर ही लेंगे, बट जो हमारा माइंड होता है मेंटली हमें ये बोलता है कि ठीक है ना, थोड़ा फेसबुक चला लेते, थोड़ा यूट्यूब चला लेते, क्या होगा। तो ये जो आदत है कल पे डालने की, वो हमें डेफिनेटली चेंज करनी होगी और यही हमारा एक सबसे बड़ा दुश्मन है।
और सेकेंड दुश्मन, that is lack of self belief. खुद के ऊपर विश्वास न रखना। बहुत बार हमें हमारे पेरेंट्स, हमारे टीचर्स ये बोलते हैं कि आप तो ये कर ही लेंगे, आप अगर थोड़ा सा मेहनत करोगे तो आप ये टॉपिक भी कंप्लीट करेंगे, बट हमें खुद के ऊपर भरोसा ही नहीं होता है। हम बहुत बार ऐसा करते कि हम एक Motivational videos देख लेते या किसी से मोटिवेशनल स्टोरी सुन लेते तो हम मोटिवेट हो जाते हैं और वापस से हमें लगता है कि यस हम कर लेंगे, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाता है। बट Motivational videos देखने के बाद जो हमारा कॉन्फिडेंस होता है वो सिर्फ 10 या 15 मिनट या आधा घंटा तक चलता है। वापस से हमें क्या लगता है कि यस हम ये तो कर ही नहीं पाएंगे। So it is very important to build your confidence, to create a confidence. आपको सेल्फ बिलीव करना होगा। अगर आप खुद के ऊपर विश्वास नहीं रखेंगे तो लोग आपके ऊपर विश्वास कैसे रखेंगे? तो स्टडीज़ करने के टाइम अगर आपको कोई टॉपिक डिफिकल्ट जा रहा है तो पहले आपको ये समझना है कि यस हम ये टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। हमारे पास जितना भी टाइम बचा है उसमें हम अच्छे से पढ़ाई करके हम डेफिनेटली एक अच्छे परसेंटेज के साथ पास होंगे। तो खुद के ऊपर भरोसा करना, एक सेल्फ मोटिवेटेड बनना, ये सबसे पहला काम आपका होना चाहिए। एंड थर्ड दुश्मन हमारा, that is lack of target and planning. Yes, बहुत बार ऐसा देखा गया है कि एक जो टॉप स्टूडेंट होता है और एक एवरेज स्टूडेंट होता है, बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, वो डेली सब नोट्स कंप्लीट करता है, लेक्चर्स में भी ध्यान देता है, सब कुछ करता है। बट द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, सिर्फ मेहनत करके मतलब नहीं है, सिर्फ भागने से मतलब नहीं है। आपको अगर मेहनत करना है तो उसके लिए टारगेट करना होगा सेट, उसके साथ आपको प्लानिंग करनी होगी, because planning without hard work is going to fail. Even hard work without planning is also going to fail. So it is very important कि अगर आप कोई भी प्लानिंग करोगे उसके साथ हार्ड वर्क करोगे तो ही जाके आपको रिजल्ट्स मिलेगा। So it is very important to make a realistic goal to achieve a complete target. अगर आपने कोई भी स्टडीज़ अभी शुरू नहीं की या अभी तक कुछ भी आपने नहीं किया तो एट स्टार्ट आपको एक रियलिस्टिक Goal सेट करना है, आपको छोटे-छोटे टारगेट सेट करने ताकि आप अपने कंप्लीट गोल्स तक पहुंच पाए। हमारा चौथा distraction, that is social relationship. Yes students, अभी आजकल अगर हम देखेंगे तो students Life में एक बड़ा सा डिस्ट्रैक्शन है, दैट इज सोशल रिलेशनशिप, और ये हमें इग्नोर करना है। जितना हो सके हमें ये सबसे दूर रहना है। अगर हम बात करेंगे हमारे फ्रेंड्स क्या करें, आज फ्रेंड्स में क्या बातें हुई, ये सब के बारे में हमारा बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है। तो सोशल रिलेशनशिप को हमें इग्नोर करना है।
हमारा पांचवा डर, दैट इज पांचवा दुश्मन, दैट इज डर। Yes, that is a fear. हमें बहुत बार ऐसा लगता है कि हम कुछ कर ही नहीं पाएंगे, हमें अपने आप से डर लगता है, हमें एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट से डर लगता है। बहुत बार ऐसे students को हमने देखा है कि उनको एग्ज़ाम्स के पहले सब कुछ आता है, उन्होंने बहुत ज़्यादा स्टडीज़ की होती है, बट जब एग्ज़ाम हॉल में जाते हैं तो सब कुछ भूल जाते हैं। दैट इज़ एग्ज़ाम फियर। कभी-कभी मैथ्स से डर लगना, कभी-कभी बीके से डर लगना। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर हम खुद ही डर को नहीं भगाएंगे तो डर तो हमारे साथ ही रहेगा। So it is very important, हमें डर को हटाना है, हमें खुद के ऊपर विश्वास रखना है। अगर आपको कोई टॉपिक डिफिकल्ट जा रहा है तो आपको उसको बार-बार प्रैक्टिस करना है ताकि आप वो डर से हट जाए। सो डर को हटाना ये भी आपका काम होगा। एंड हमारा लास्ट दुश्मन, जो सबसे बड़ा दुश्मन है आज के टाइम पे, that is social media. Yes students, हमारा दिन शुरू होता है, हमारी सुबह शुरू होती है व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन से और हमारा रात ख़त्म होता है यूट्यूब चला चलाते। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जो सोशल, सोशल मीडिया है उसको हमें क्या करना है, दूर रखना है। अगर आप स्टडीज़ करने बैठते हो तो आपको नोटिफिकेशन से उसको ऑफ रखना है ताकि आप 100% फोकस कर पाओ आपकी स्टडीज़ पे। So it is very important, ये जो मैंने छः दुश्मन बताए, अगर आपने छः दुश्मन अपनी students Life के से नहीं हटाया तो आप कभी भी आगे नहीं बढ़ पाओगे। सो ये सिर्फ students Life के लिए नहीं है, अगर मैं बात करूँ तो हमारी Life में भी ये सब दुश्मन होते हैं। तो हमें डिसाइड करना है कि हमें क्या बातें इंपॉर्टेंट है और कौन सी बातें हमें नहीं सोचनी। So it is very important हम खुद को मोटिवेट करें, सेल्फ कॉन्फिडेंस बिल्डअप करें ताकि हम कोई भी Goal या कोई भी टारगेट तक पहुंच पाए। So I hope the video was useful और ये बातें से आपको डेफिनेटली कुछ तो हेल्प मिली होगी। और जितना हो सके बातें के ऊपर ध्यान दीजिए और जितना हो सके स्टडीज़ के ऊपर कॉन्सेंट्रेट कीजिए। टिल देन जो भी आगे के अपडेट्स होंगे, यूजफुल वीडियोस होंगे, मैं आपके लिए लाती रहूँगी। So see you all, thank you and please do like, share and subscribe.